स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर, ठीक है। लास्ट क्लास में हम लोग एक्ट 5 का पहला 200 लाइंस किए थे, दो दो वीडियो बना था, पार्ट 1 पार्ट 2। आज हम लोग पार्ट 3 स्टार्ट कर रहे हैं। लास्ट क्लास में हम लोग देखे थे कि प्रॉस्पेरो जो है अपने आप को सबके सामने एक्सपोज करता है, दिखाता है कि yes I am the exiled duke, ठीक है। सब लोग तो शॉक हो जाते हैं कि प्रॉस्पेरो को देख के, लेकिन वो सबको हग करके बोलता है कि no I am the real duke, I was cast on this island, I reach this island and यहाँ पे मैं अपना किंगडम बसा लिया हूँ। इतना तक हम लोग देखे थे, ठीक है। उसके बाद, uh, एंटोनियो जो है उसको भी बोलता है कि यू आर अ ब्रदर, लेकिन तुमको ब्रदर बोलना it will infect my mouth, quote and quote, ठीक है। तो गोंजालो को भी तारीफ करता है, अलोंसो को भी उसको, अ, बोलता है कि तुमने मेरा, अ, किंगडम मेरे को वापस कर दिया है, जिसके वजह से I will also give you something which will extremely shock you, surprise you, ठीक है। हम लोग का इतना तक हुआ था। अलोंसो के बोलছিল, हाँ देखिए, here Prospero discovers Ferdinand and Miranda playing at chess, ठीक है। तो वो उसको अपने सेल में आने के लिए बोलता है, बोलता है कि आप लोग यहाँ पे आके रेस्ट कीजिए और देखिए, ठीक है, और जो चीज देखेंगे आप उससे आप शॉक ही हो जाएँगे। तो वो लोग जाता है अंदर, देखता है कि Ferdinand and Miranda they were playing chess. Miranda to Ferdinand, Miranda बोलती है sweet lord you play me false, ठीक है। तो बोलती है कि माय डियर तुम चीटिंग कर रहे हो, ठीक है, you are playing me false, तुम चीट कर रहे हो गेम में। फर्डिनेंड बोलता है no my dearest love I would not for the world. तो फर्डिनेंड बोलता है कि नहीं, for the entire world I would not cheat with you, तुम, हाँ, तुमको मैं धोखा नहीं दूँगा, ठीक है। ये गेम के तरह से भी बोल रहा है और ये प्यार के एंगल से भी बोल रहा है कि I will never cheat with you, ठीक है। मिरांडा बोलती है yes for a score of kingdom you should wrangle and I should call it fair play. तो बोलती है कि हाँ हाँ यहाँ पे तुम 20 स्कोर ऑफ किंगडम, ये थोड़ा सा टेरिटरी को पाने के लिए तुम कुछ भी कर लोगे और हम बोल देंगे कि इट्स अ फेयर प्ले। मतलब होता है ना कि, अ, सोचो जैसे लूडो खेलते हैं, एक दूसरे को टीज करते रहते हैं ना लड़का लड़की लोग, ठीक है, वो यहाँ पे भी चेस में भी वो एक दूसरे को थोड़ा सा टीज कर रहे हैं, ठीक है, जस्ट बैंटर रोमांस टीजिंग, ठीक है, लाइट। अलोंसो बोलता है if this proof a vision of this island one dear son shall I twice lose. तो अलोंसो तो देख के शॉक्ड, वो बोलता है कि अगर ये भी एक इल्यूजन है then I will lose my son twice, मैं अपना बेटा को दो बार खो दूँगा if this proves to be a an illusion of the island, ठीक है, मैं अपने ही बेटे को दो बार खो दूँगा बिकॉज ये भी इल्यूजन तो डिसअपियर कर जाएगा ना, ठीक है।
सेबेस्टियन बोलता है अ मोस्ट हाई मिराकल, बोलता है कि अरे दिस इज अ माने वेरी बिग मिराकल। फर्डिनेंड बोलता है seeing Alonso and coming forward, though the seas threaten they are merciful. तो फर्डिनेंड अपने फादर को देख के बोलता है कि द सीज वर थ्रेटनिंग, ठीक है, देख के लग रहा था कि seas were threatening but in reality they are merciful. Merciful क्यों? क्योंकि वो तो सोच रहा था ना कि उसका फादर जो है डूब के मर गया, ठीक है, he was thinking that his father was had died, ठीक है, बाय ड्राउनिंग इन द ओशन। लेकिन वो बोलता है कि the sea is merciful because वो अपने फादर को वापस पा गया। তো এখন ওকে সেটাই বলছে যে I have cursed them without cause. দেখো नेक्स्ट लाइन ही লেখা আছে I have cursed them without cause, कि मैं उस सीज को बेकार का विदाउट एनी रीजन मैं उसको कर्स किया हूँ, बिकॉज पहले तो उसको लगता था ना कि वो डूब के मर गया उसका फादर, तो इसलिए वो कर्स किया, but now he thinks that the seas are merciful, कि उसका फादर को उसको लौटा दिया, रियूनाइट कर दिया। ही नील्स, वो अपने फादर के सामने घुटने टेकता है। कुछ पूछना था? पूछ लो, बोलो। एंड सब्जेक्ट्स नन अब्रॉड मतलब कि इस आइलैंड, इस केव के बाहर मेरा और कोई सब्जेक्ट्स नहीं है, ठीक है, वो तो सिर्फ अभी इस आइलैंड का ही तो मालिक है ना, इसके अलावा तो उसका तो और तो कुछ नहीं है। माने वो बोलता है कि वो, वो तो उन लोगों के सामने तो आया है ना, ठीक है, तो वो बोलता है कि this is a real thing which is happening, it's not an illusion, it's natural breath, मतलब वो रियलिटी ही है। लेकिन वो लोग तो इससे पहले तो जस्ट जॉसल्ड हुए हैं ना, उन लोगों का तो दिमाग तो पूरा फजल्ड हो गया था ना, पूरा तो कचरा हो गया था ना, ठीक है, मैडनेस आ गया था ना उनके दिमाग में, तो वो लोग वहाँ से उनको जॉसल करके निकाला गया, इसलिए उन लोगों को विश्वास करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, डिफिकल्टी हो रहा है, एडजस्टमेंट करने में प्रॉब्लम हो रहा है। क्लियर है? पक्का? हमेशा पूछ लेगा, रखेगा नहीं, वरना बाद में क्या होता जाता है, भूल जाता है, ठीक है। हम तो आगे बढ़ जाएँगे, तुम नहीं पूछेगा तुम भूल जाएगा, हम भी भूल जाएँगे, ठीक है, हमेशा पूछ लेगा। चलिए कंटिन्यू करते हैं हम लोग। अलोंसो बोलता है now all the blessings of a glad father compass thee about, arise and say how thou camest here. तो अलोंसो बोलता है कि एक ग्लैड फादर का जितना भी ब्लेसिंग हो सकता है वो सब तुमको लग जाए, तुमको प्रोटेक्ट करे, तुमको एक फादर का ब्लेसिंग मैं दे रहा हूँ, ठीक है। वो उसको उठाता है तो नील डाउन करता है ना as a sign of respect, तो बोलता है कि अराइज और तुम मेरे को बोलो कि कैसे करके तुम यहाँ पे प्रेजेंट हो अभी, ठीक है, how is it that you are here.
Ferdinand stands. Miranda rising and coming forward. Oh wonder, how many goodly creatures are there here? तो मिरांडा भी उठ के खड़ी हो जाती है, फर्डिनेंड भी उठ के खड़ा होता है, ठीक है। मिरांडा तो सोचती है अरे वाह इतने सारे गुड लुकिंग ह्यूमन बींग्स है यहाँ पे, ठीक है। ये लोग माने वो तो कभी दूसरा इंसानों को तो देखी नहीं है, उसको तो लगता था कि यही लोग जितना इंसान इस आइलैंड में है, ठीक है। तो इन लोगों को देख के वो भी शॉक्ड है। How beauteous mankind is, O brave new world that has such people in it. तो बोलती है कि मैनकाइंड इज वेरी ब्यूटीफुल, सबको देख के बोलती है कि mankind is extremely beautiful, good looking, ठीक है। ये जो नया दुनिया जो है, it has so many good looking people in it. Prospero, हाँ, प्रॉस्पेरो तो बोलता है दिस न्यू टू दी। प्रॉस्पेरो तो बोलता है कि this is new to you, ये सिर्फ तुम्हारे लिए न्यू है, बिकॉज ऑब्वियसली वो लोग तो देखे ही हैं। Alonso to Ferdinand, what is this maid with whom thou wast at play? तो पूछता है कि अरे ये लड़की कौन है जिसके साथ तुम गेम खेल रहे थे, you are busy in the game. Your eldest acquaintance cannot be but cannot be 3 hours. तो बोलता है कि तुम लोगों का तो मिलना जुलना तो मैक्सिमम 3 घंटा का हुआ होगा, ठीक है। तो ये कौन है तुम जिसके साथ ऐसे करे गेम खेल रहे? तो who is this beautiful maiden? Is she the goddess that had sev-, sev-, severed us and brought us thus together? तो बोलता है कि ये क्या कोई गॉडेस है जो हम लोगों को सेपरेट कर दिया था, and is she the one जिसके वजह से हम लोग फिर से रियूनाइट ऐसे करके हो गए। फर्डिनेंड बोलता है सर शी इज मॉर्टल। तो फर्डिनेंड बोलता है कि नो सर, ये एक मॉर्टल है, ये एक इंसान है, ठीक है। But by immortal providence she is mine. लेकिन वो बोलता है कि बट बाय इमॉर्टल प्रोविडेंस, की भगवान के वजह से ये मेरी है, she is mine, she is my wife. I chose her when I could not ask my father for his advice, nor thought I had one. तो बोलती है, अ, फर्डिनेंड बोलता है कि I had chosen this woman to be my partner, to be my guide, to be my wife. जब मैं सोचा था कि मेरे फादर नहीं रहे, when I thought that my father had died and, and I couldn't seek advice from him, मैंने मिरांडा को अपना गाइड के हिसाब से मान लिया था। She is daughter to this famous Duke of Milan, of whom so often I have heard renown. तो बोलता है कि ये जो है daughter of Duke of Milan जो है उसकी बेटी है, ठीक है, प्रॉस्पेरो की बेटी है, जिसके बारे में मैं इतना तारीफ सुना हूँ।
But never saw before of whom I have received a second life. तो बोलता है कि मैं इसके बारे में सुना हूँ लेकिन मैंने कभी देखा नहीं है, ठीक है। And it is because of him that I have received a second life. मैं प्रॉस्पेरो, प्रॉस्पेरो के वजह से ही मैं एक सेकेंड लाइफ मुझे मिला है, इन द सेंस कि वो अपनी, अ, फ्यूचर वाइफ को वो प्रॉस्पेरो के वजह से ही पाया है, ठीक है। वो तो सोच रहा था ना कि इस आइलैंड में उसका तो कोई नहीं है, उसका फैमिली मर गया, उसका किंग्समैन मर गए हैं, he is alone on the island. तो प्रॉस्पेरो ने ही तो मिरांडा से उसका शादी कराने का एग्री करा के उसको एक सेकेंड लाइफ दिया था उसको, ठीक है, मान सकते हो ऐसा भी, ठीक है। लेकिन बचा के इन द सेंस समुद्र में डूबने के हिसाब से नहीं, सेकेंड लाइफ यहाँ पे कि एक नया परिवार दे के उसको बचाया, उस सेंस में ज्यादा जाता है। And second father this lady makes him to me, और वो बोलता है कि he is my second father, Miranda makes me, uh, makes Prospero my second father, father in law के हिसाब से सोचो, ठीक है। इतना तक क्लियर है सबको? पक्का क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? अंकुर, नंदिनी, मानस भी आप लोगों को क्लियर है? पौलाश, सम्राट क्लियर है?
Yes sir.
ठीक है, चलिए। अलोंसो तो बोलता है I am hers, but oh how oddly will it sound that I must ask my child forgiveness. तो अलोंसो तब बोलता है कि and I am her father, मैं उसका फादर हूँ, ठीक है, obviously again father in law के हिसाब से। लेकिन वो बोलता है कि how odd will it sound, कि ये बहुत ज्यादा स्ट्रेंज साउंड करेगा जब एक फादर को अपनी बेटी से उसको माफी मांगना पड़ेगा। क्यों माफी मांगना पड़ेगा? Because she had betrayed her and her father, right, ठीक है, तो उसके लिए वो माफी मांगेगा। गुड, ठीक है। तो ये बोलता है कि I must ask my child for forgiveness. ये सुन के बहुत खराब ही लगेगा, स्ट्रेंज ही लगेगा। प्रॉस्पेरो तब इंटरफियर करके बोलता है there sir stop, let us not burden our remembrance with a heaviness that is gone. तो प्रॉस्पेरो बोलता है कि सर बस इसके बारे में हम लोग और नहीं बात करते हैं, ठीक है, let us not burden our remembrances with a heaviness that is gone, ठीक है, हम लोगों के अंदर जो हैवीनेस जो है, ठीक है, जो सैडनेस जो है वो चला गया, उसको वापस लेके आके हम लोग उसके बारे में नहीं सोचेंगे, ठीक है। What's gone is gone, what has happened is happened, अभी सब नॉर्मल हो गया, अभी सब ठीक हो गया, पास्ट के बारे में हम लोग याद नहीं करते।
No, see, no, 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 no. Prospero ऐसा नहीं है कि वो पास्ट पूरा पूरी भूल गया है, वो पास्ट याद रखा है, जिसके वजह से ही तो इतना टेम्पेस्ट वेम्पेस्ट लॉन्च किया था ना, इन लोगों को इतना फंसाया, इन लोगों को इतना टॉर्चर किया, घुमाया फिराया, ठीक है। So he remembers about the past. लेकिन एक इंसान अपने जिंदगी में वो क्या करता है, वो तो डेवलप करते रहता है ना, वो अपने आप को इंप्रूव करते रहता है। So Prospero is evolving as a character, बुझते पेरेছো? Prospero is evolving as a character, कि जहाँ पे वो पहले पास्ट को पकड़ के लेके बैठा था, अभी वो पास्ट को जाने देने के लिए वो रेडी हो गया, वो इवॉल्व कर रहा है as a human being. Clear? Clear सबको? गोंजालो बोलता है आई हैव इनली वेप्ट। तो गोंजालो तो बोलता है मैं तो अंदर ही अंदर रो रहा था, I have been crying inside silently. और should have spoke ere this, look down you gods and on this couple drop a blessed crown, for it is you that have chalked forth the way which brought us hither. तो बोलता है कि मैं तो इतना देर से अंदर ही अंदर मैं चुपचाप रो रहा था, I should have spoke before this, मुझे तो पहले ही बोलना चाहिए, ठीक है। वो प्रे करता है कि gods look down upon this couple और इन लोगों को एक क्राउन दे दो, give them a blessed crown, ठीक है, क्योंकि it is because of God, भगवान के वजह से ही वो लोग इस आइलैंड में पहुँचे हैं, भगवान के वजह से ही these two couple are together, Miranda and Ferdinand are together, ठीक है, सब भगवान ने ही ऐसे करके ये मास्टर प्लान बनाया है, वैसे सोचो। तो इसीलिए बोलता है कि drop a crown, crown on them, इन लोगों को राजा रानी बनाओ एंड ब्लेस देम। अलोंसो बोलता है आई से एमन गोंजालो, ठीक है। तो अलोंसो जो है गोंजालो का प्रेयर में बोलता है कि ठीक है एमन, यही हो, ऐसा ही हो, ठीक है। गोंजालो बोलता है was Milan thrust from Milan that his issue should become kings of Naples. तो गोंजालो तब बोलता है कि मिलान को, ड्यूक ऑफ मिलान को क्या किंगडम से निकाला गया था इसलिए ताकि उसका इशू, उसका जो फ्यूचर जनरेशन है वही लोग जाके अल्टीमेटली मिलान का फिर से किंग्स एंड क्वींस बनेंगे, नेपल्स का किंग्स एंड क्वींस बनेंगे, ठीक है। मिलान से निकाला गया था लेकिन वो लोग अभी नेपल्स का राजा बनेंगे, ठीक है, नेपल्स कोई king and queen, future generation, just think it like that. O rejoice beyond a common joy and set it down with gold on lasting pillars. तो गोंजालो जो है बोलता है कि this is a cause to rejoice, ये एक हैप्पीनेस का बात है, ठीक है। और ये कहानी को लिख के गोल्डन पिलर्स में लिख के चारों तरफ इसको स्प्रेड कर देना चाहिए so that everyone knows about it, ठीक है।
In one voyage did Claribel her husband find in at Tunis. तो बोलता है कि एक ही जर्नी में, in one journey only, Claribel Alonso की बेटी, उसको अपना एक हस्बैंड मिल गया, ठीक है। उसके साथ साथ Ferdinand her brother found a wife, ठीक है, फर्डिनेंड को भी एक वाइफ मिल गया। Where he himself was lost, जबकि फर्डिनेंड खुद ही खोया हुआ था, वो उसको एक बीवी मिल गया। Prospero his dukedom in a poor isle, Prospero को इस आइलैंड का तो, तो लॉर्ड था ना, लेकिन इस आइलैंड का लॉर्ड होते होते वो उसको अपना वापस ओरिजिनल ड्यूकडम भी पूरा पूरी मिल गया। And all of us ourselves when no man was his own, तो बोलता है कि और हम लोग बाकी सब, हम लोग भी खोए हुए थे, भटके हुए थे, ठीक है। No man was his own, कोई भी इंसान अपना नहीं था, ठीक है। लेकिन हम लोग सब रीयूनाइट हो गए, सब लोग, हम लोग सब हैप्पी हैप्पी है। ये जो पूरा चीज जो है ये पूरा टेम्पेस्ट का एक तरीके से एक शॉर्ट summary हो गया, ठीक है। क्लैरिबेल का शादी हो गया, फर्डिनेंड का शादी का बात हो गया, डन है, ठीक है। प्रॉस्पेरो को अपना किंगडम मिल गया, बाकी सब जो कैरेक्टर्स जो थे दे वर ऑल्सो लॉस्ट, वो लोग भी दे वर ऑल्सो रीयूनाइटेड, सब कुछ हैप्पी हैप्पी हो गया। हाँ, सबको इनकैप्सुलेट करके एक बार में बोला जा रहा है, ठीक है। सब कुछ मतलब अल्टीमेटली जाके तो हैप्पी एंडिंग की तरफ खींचना है ना। सब लोग तो अलग-अलग आइलैंड के अलग-अलग जगह में थे, ठीक है। अभी सबको एक जगह में आके उसको टाई अप करके फिनिश कर देना है, ठीक। अलोंसो बोलता है to Ferdinand and Miranda, give me your hands, let grief and sorrow still embrace his heart that doth not wish you joy. तो अलोंसो फर्डिनेंड और मिरांडा को बोलता है कि तुम लोग अपना हाथ दो, और एक दूसरे का हाथ पकड़ा के उन लोगों को ब्लेसिंग देता है। बोलता है कि if any man does not wish you joy, अगर ऐसा कोई इंसान है जो तुम लोगों को हैप्पीनेस विश अगर नहीं करता है तो उसके खुद के जिंदगी में सौरो से पूरा भरा हुआ रहे, ग्रीफ से पूरा भरा हुआ रहे, ठीक है। गोंजालो बोलता है, मैंने होता है ना कि हम लोग, अ, बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला, ठीक है, वैसा टाइप का ही कुछ ये <laughs> ठीक है, हम नहीं बोले। बी इट सो एमेन, ठीक है। तो गोंजालो भी बोलता है कि बी इट सो, ऐसा ही हो, ठीक है, amen. Enter Ariel with master and boatswain amazedly following, ठीक है। तो एरियल आता है मास्टर ऑफ द शिप और बोसुन को लेके, ठीक है। वो लोग भी सब एकदम शॉक्ड है, ठीक है। ओ look sir, look sir, Here is more of us. I prophesied if the gallows were on land, this fellow could not drown. तो गोंजालो बोलता है कि सर देखिए देखिए ये तो हम लोगों का ही सब साथी लोग हैं। There are more of our crew of our team. ठीक है, मैंने प्रोफेसाइज किया था ना कि अगर गैलोज अगर जमीन पे ही रहेगा तो ये आदमी मरने वाला नहीं है। एकदम एक्ट वन सीन वन का रेफरेंस। हाँ हाँ हाँ, ठीक है, बोला था ना कि ये गैलोज इस इसको बोसुन को जमीन में जाके ही उसको फांसी लगना है, he has not a drowning mark on him. ठीक है, तो वही बोलता है कि देखो मैंने बोला था ना कि इसका ये डूब के नहीं मरने वाला, ये जमीन पे ही मरेगा। ठीक है, now blasphemy that swearest grace overboard, not an oath on shore. तो बोलता है कि अब बोलो, तुम तो तब तो बहुत मुंह फाड़ के इंसल्टिंग तरीके से बात कर रहे थे ऑन द शिप, अब क्या हुआ, अब बोलती बंद हो गई क्या? अभी don't you have any oaths to swear right now? Oath to shore मतलब इन द सेंस कि वो तो बहुत रफली रूडली बात कर रहा था ना, तो ही बोलता है कि अभी क्या कोई रफली रूड वर्ड्स नहीं है क्या, इंसल्टिंग टर्म्स नहीं है क्या तुम्हारे पास? सेबेस्टियन और एंटोनियो के মানে হ্যাঁ, কেন কি বসুনি তো খুব খারাপ ভাবে রাফলি রুডলি কথা বলছিল না, ঠিক আছে, এটা গোঞ্জালো বলছে, ঠিক আছে, হ্যাঁ बोसुनी तो तो रूडली কথা বলছে ना, बोसुनी तो इतना रूडली बात बोल रहा था ना एक्ट वन सीन वन में, तो उसी का भी उल्टा हो रहा है, ठीक है। Has thou no mouth by land, what's the news? तो बोलता है कि क्या अभी तो जमीन में आ गए, तुमको तो फांसी चढ़ाएंगे, हम बोले थे ना तुमको तो जमीन पे ही फांसी चढ़ना है, ठीक है, अब क्या अभी बोलती बंद हो गई क्या? Don't you have any mouth by land, अभी जमीन में इसलिए कुछ, कुछ बोल नहीं रहे हो क्या, क्या खबर है बोलो। बोसुन बोलता है the best news is that we have safely found our king and company. The next, our ship which but three glasses since we gave out split is tight and yar and bravely rigged as when we first put out to sea. तो वो बोलता है कि सबसे बेस्ट न्यूज तो ये है कि we have safely found our king and company, हम लोग अपना राजा को ढूंढ लिए हैं, ठीक है, हम लोग का शिप भी जो है, ठीक है, हम लोगों का कंपनी कंपेनियंस भी जो थे, we have found everyone, our ship is also yar, our ship is also tight and ready for another journey. जब हम लोग इनिशियली जब शिप को लेके निकले थे, हम लोग का शिप जितना फ्रेश था, टाइट था, हार्डी था, अभी भी हम लोग का शिप उतना एकदम फ्रेश है, एकदम ऐसा लग रहा है कि नया नया बना हुआ है, ठीक है। एरियल असाइड टू प्रॉस्पेरो बोलता है sir all this service have I done since I went. तो एरियल जो चुपके से प्रॉस्पेरो को बोलता है कि sir I have done this even without you telling me, ठीक है, सिंस आई वेंट, सिंस मैं जब से यहाँ पे नहीं था तब से मैं ये सब काम कर दिया हूँ, बोट को ठीक कर रहा था, सब कुछ रिपेयर कर रहा था, बिकॉज एरियल तो जानता था ना, ही न्यू कि सब कुछ हैप्पी हो जाएगा, प्रॉस्पेरो जीत जाएगा, उसको उसका रिवेंज मिल जाएगा, एंड उसके बाद जाके they would need a ship to go back to Naples, तो दैट्स वाई एरियल पहले से ही शिप को रेडी करके रख दिया था। Prospero aside to Ariel, my tricksy spirit, ठीक है, तो प्रॉस्पेरो एरियल को तारीफ करता है कि you are a good, my diligent, hard working tricksy spirit. Alonso बोलता है these are not natural elements, uh, natural events, sorry. They strengthen from strange to stranger. Say how came you hither? तो अलोंसो बोलता है कि ये सब तो नेचुरल तो हो ही नहीं सकता, हम लोग का शिप तो टूट गया था, डूब गया था। How is it that it's यार, how is it that it's fit for travel? ठीक है, जितना ज्यादा टाइम बीत रहा है उतना ज्यादा ये इवेंट जो है और भी ज्यादा स्ट्रेंज होते जा रहा है। वो बोसुन और कैप्टन को बोलता है कि बोलो तुम कि कैसे करके तुम लोग यहाँ पे आए हो। बोसुन बोलता है if I did think sir I were well awake I'd strive to tell you. तो बोसुन बोलता है कि सर अगर हम जगे हुए रहते तो हम आपको बोल देते, had I been awake I would have easily told you, but मैं तो जगा हुआ ही नहीं था, तो हमको तो पता ही नहीं कि क्या हुआ। We were dead of sleep and how we know not, all clapped under hatches. तो बोलता है कि हम लोग तो पूरे एकदम अधमरे की तरह सोए हुए थे, ठीक है, कैसे करके वी वर अंडर हैचेस हम लोगों को तो पता ही नहीं था, we were completely dead of sleep, एकदम मुर्दे की तरह हम लोग सोए हुए थे, ठीक है, and we were all locked under the ship, ठीक है, but we don't know how. Where but even now with strange and several noises of roaring, shrieking, howling, jingling chains, and more diversity of sounds all horrible, we were awakened. <clears throat> We were awaked straight away at liberty. तो बोलता है कि हम लोग तो कुछ देर पहले ही हम लोग को तो होश आया। We heard so many strange howling, jingling sounds, roaring, jingling chains, ठीक है, श्रीकिंग, बहुत सारा आवाज सुना, तब जाके हम लोगों का होश आया। एंड आफ्टर दैट हम लोग यहाँ पे immediately straight way at liberty, we immediately came out of our imprisonment. हम लोग जो फंसे हुए थे हम लोग वहाँ से निकल के बाहर आ गए। Where we in all her trim freshly beheld our royal good and gallant ship, our master capering to eye her. तो बोलता है कि हम लोग जब बाहर निकले देखे कि हम लोगों का कपड़ा भी एकदम फ्रेश था, हम लोग का शिप भी पूरा एकदम ब्रांड न्यू लग रहा था, एंड हम लोग का जो मास्टर है, हम लोग का जो कैप्टन है, he was capering to eye her, वो जाके देख रहा था कि शिप जो है सब परफेक्ट है कि नहीं, ठीक है कि नहीं। On a trice, so please you, even in a dream we were divided from them and were brought moping hither. तो बोलता है कि हम लोग तो अपने सपने में भी we were not even together, we were divided even in our dreams, we were not together. हम लोग रिसेंटली फिलहाल ही में ही हम लोगों का होश आया और हम लोग एक साथ होके हम लोग यहाँ पे हाजिर हो गए।
ठीक है। एरियल तब प्रॉस्पेरो को बोलता है साइड में, वाज इट वेल डन, वो पूछता है कि मैंने जो किया सही सही से किया क्या। प्रॉस्पेरो असाइड टू एरियल बोलता है bravely my diligence thou shall be free. तो वो बोलता है कि yes you have diligently done your work, तुम एकदम परफेक्टली काम किए हो। अलोंसो बोलता है this is a strange maze as ever men trod, and there is in this business more than nature was ever conduct of. Some oracle must rectify our knowledge. तो अलोंसो बोलता है कि ये जो भी हुआ है, this is, this island is a strange maze, ठीक है, that men have ever trodden upon, ठीक है, ऐसा कभी हुआ ही नहीं है, ये तो एकदम स्ट्रेंज चीज है, ठीक है। Some oracle must rectify our knowledge, हम लोगों को किसी को बोलना पड़ेगा, सम ओरेकल जिसको सब हकीकत सब सच पता है उसको आके बोलना है कि क्या हुआ है नहीं हुआ है, वरना हम लोगों को तो समझ में ही नहीं आ रहा कि what is happening on this island. It's an extremely strange thing. इतना तक सबको क्लियर है पक्का? ऑरेकल इज बेसिकली जे सब किछु जाने, हु नोज एवरीथिंग, हाँ माने who knows everything, who knows the truth, who knows the future, ठीक আছে। बोसुन, हाँ वो लोग सोए हुए थे, वो लोग तो नाइटमेयर्स देख रहे थे, they were haunted by nightmares and dreams. सब लोग डिवाइडेड थे, सपने में भी वो लोग एक साथ नहीं थे, ठीक है। They were being tortured there, ठीक है, they were having nightmares. कि we can assume कि it's Prospero's magic, Ariel's magic, we can assume that. Liege, liege माने my lord, my king. इतना तो क्लियर है पक्का? चलिए हम लोग यहाँ पे ये वीडियो को थोड़ा सा पॉज करते हैं, फिर जाके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पार्ट फोर में आ जाएंगे।